Hello everyone, very good afternoon. कैसे हैं आप सब? I hope कि गाइस आप बहुत ही शानदार, बहुत ही बढ़िया होंगे। पेपर है बहुत पास और अभी भी अगर आपको टेंशन है तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, बस प्रैक्टिस करते जाइए, पढ़ते जाइए। आपने बहुत कुछ पढ़ा हुआ है, उसी को आपको रिवाइज करना है। रिवीजन में कमी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो आपने पढ़ लिया अगर आपने उसको रिवाइज नहीं किया तो गाइस पेपर को क्लियर करने में आपको थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो हम आपको बेस्ट वो कर रहे हैं विशेष, अभी से ही, अभी से ही हम आपको बेस्ट विशेष कर रहे हैं और साथ साथ में आपको हम चाहते हैं कि आप सिलेक्शन लेकर ही निकले। तो कुछ वर्ड्स ऐसे जो कि आपके पेपर में पूछे गए हैं वो सारे डी के वर्ड्स मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। वो सारे वर्ड्स जो आपके पेपर में कई बार आए हैं, बस आपको उनको देखना है, पढ़ना है और बस याद कर लेना है, ठीक है। पहला वर्ड है आपके सामने डिवास्टेट। डिवास्टेट का क्या मतलब हो जाता है आपको पता है ना, डिस्ट्रॉय या फिर रियून कर देना। कैसे याद करोगे, ध्यान देना। याद करने का तरीका है क्या, एक मिनट रुकना, ओके। याद करने का तरीका है सारे वर्ड्स को जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you so much Nidhi, thank you. Devastate कि हर डीवा के किसी भी स्टेट में, अगर डीवा किसी भी स्टेट में, डीवा का मतलब क्या होता है कि ऐसा पर्सन जो थोड़ा सा फेमस होता है, स्टाइलिश होता है, हम उसको डीवा बोलते हैं ना। डिवास्टेट का मतलब है डीवा जो होती है, जो डीवा है, है ना, वो किसी भी स्टेट की हो, है ना, अगर कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हर कोई बंदा रियून हो जाता है, खराब हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो ऐसे आपको याद रखना है, किसी भी स्टेट की डीवा हो, आपको पता है ना कि डीवा जो है, डीवा, डीवा जो है वो किसी भी स्टेट की हो। डीवा होता है एक ऐसा पर्सन जो कि स्टाइलिश पर्सन के नाम से जाना जाता है, कि डीवा जो है वो किसी भी स्टेट की हो, लेकिन अगर कोई भी अजीब तरीके से बिहेव करेगा, रूड बिहेव करेगा या फिर किसी भी टाइप का सही बिहेवियर नहीं करेगा लोगों के साथ, तो वो कहीं ना कहीं डिस्ट्रॉय हो जाएगा, रियून हो जाएगा और रैवेज हो जाएगा। ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है, डिवास्टेट का मतलब होता है कि जब आप खत्म होने के कगार पे हो, जब आप डिस्ट्रॉय होने के कगार पे हो, तो वो आपका डिवास्टेट हो जाएगा। कई बार आपके ही पेपर में पूछे गए हैं सारे वर्ड्स। ये है आपका डिस्कार्ड करना, कोई चीज को फेंक देना, निकाल के फेंक देना। क्या कर देना गाइस, डिस्कार्ड कर देना, <clears throat> किसी भी चीज को निकाल के फेंक देना, रिजेक्ट कर देना, एबेंडन कर देना मतलब त्याग देना, एलिमिनेट कर देना। जैसे हम बोलते हैं ना कि गाइस एलिमिनेशन ऑप्शन से जब आप पढ़ेंगे और जब आप उन सारे ऑप्शंस को हटाएंगे जो कि गलत होगा तो एक सही रिजल्ट निकल के आएगा। तो हम बोलते हैं नेगेटिविटी को आपको हटाना है, आपको दूर रखना है। तो जब हम चीजों को डिस्कार्ड करते हैं, फेंक देते हैं निकाल के, है ना।
नहीं मनीष, ऐसा तो नहीं होना चाहिए यार, आना तो चाहिए, ठीक है। तो हम क्या बोल रहे हैं, किसी भी चीज को हमने रिजेक्ट कर दिया है। क्या कर दिया गाइस? रिजेक्ट मतलब हमने मना कर दिया है। अबेंडन का मतलब हमने त्याग कर दिया है किसी चीज का, क्या कर देना, त्याग कर देना। और एलिमिनेट मेथड हम लोग यूज करते हैं, एलिमिनेशन मेथड हम लोग यूज करते हैं जब हमें सही रिजल्ट चाहिए होता है। तो हमने क्या किया, एलिमिनेट कर दिया। डिस्कार्ड, ऐसे याद रखना, डिस्कार्ड मतलब ये जो कार्ड है, है ना, ये जो कार्ड है मैं इसको क्या कर रहा हूँ, मैं इसको फेंक रहा हूँ, क्योंकि ये कार्ड मेरे लिए सही नहीं है। जैसे आपको पता है बहुत सारे लोगों के पास क्रेडिट कार्ड्स होते हैं, है ना, क्या करूँ, बहुत सारे लोगों के पास क्रेडिट कार्ड्स होते हैं, ठीक है। तो जो क्रेडिट कार्ड्स होते हैं, मैम एक मैराथन लाओ प्लीज, ठीक है निधि डन है, निधि डन है, अब की बार कुछ और हो ना हो आप लोगों की क्लास जरूर हो जाएगी मैराथन, ठीक है निधि, ठीक है। उसमें सारे क्वेश्चंस वगैरह, सारे आपके vocabulary, सारा कुछ हो जाएगा, जिससे आपको काफी हेल्प मिलने वाली। इस पूरे पैटर्न से भी आपको काफी हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो डिस डिसकार्ड हो जाएगा, फेंक देना, है ना। तो ये कार्ड मैं फेंक रहा हूँ क्योंकि इसका कोई यूज नहीं है, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट नंबर देखिएगा आपके सामने, डिस्कॉर्ड क्या हो जाता है। I disagree with your statement. जब हम क्या करते हैं, जैसे हम बोलते हैं ना डिस्कॉर्ड हो गया है दोनों के बीच में, है ना। जब क्या हो गया है, जब हम बोले कि दोनों लोग किसी एक बात पे अग्री नहीं कर रहे हैं, डिसएग्रीमेंट दिखा रहे हैं, मतलब कोई भी एक पर्सन जब आपको सामने वाले की बात से अग्री ना हो, जैसे कि तुम बोलो कि हमारा पेपर तो आ रहे हैं लेकिन हम पढ़ नहीं रहे हैं, लेकिन तुम इस बात से अग्री ना हो कि आप बुक क्यों नहीं पढ़ रहे हैं, है ना, क्यों नहीं पढ़ रहे हैं, वो एक मुद्दा होता है। कब तक आएगा पेपर से दो तीन दिन पहले आ जाएगा, अभी तो टाइम है ना, फर्स्ट से शुरू है ना आपका पेपर, अभी टाइम है, ठीक है। तो आपका डिस्कॉर्ड हो जाता है जब आप किसी बात से आप पढ़ देते कि नहीं ये ये काम नहीं होने वाला है ना, डिसएग्रीमेंट करते हैं या फिर डिसएग्री करते हैं किसी चीज से, तो वो आपका डिस्कॉर्ड हो जाता है। क्या हो जाता है? कॉर्ड। आपको पता, ये कॉर्ड, जैसे कि आप याद रखो ये जो कोड है, आपको पता है ना, जैसे जब तुम कोई भी चीज लेते हो, मेरा कूपन कोड लगाते हो ना, वाई चार सौ बावन लगाते हो, है ना, क्या लगाते हो, कूपन कोड लगाते हो, वाई फोर फाइव टू लगाते हो ना। अब क्या हो, अगर जैसे ये वाला कोड आपने क्या लगाया, वाई फोर फाइव टू लगा दिया, लेकिन आपको बैच लेना, आपको पता है ये वाला किसके लिए होता है, बुक्स के लिए होता है। मैम बुक कौन सी बुक कमलेश, जो मैंने आपको बोली थी, उसमें टाइम लगेगा, ठीक है गाइज, अभी वो कंप्लीट नहीं हुई, उसमें टाइम टाइम लगेगा आपको, तो आप इन सब चीज से पढ़ते जाइए, ठीक है। अब यहाँ देखो ये वाई चार सौ बावन, तुमने क्या किया, डिसएग्रीमेंट दिखाएगा कि तुमने भाई तुम्हें बुक नहीं लेनी है, तुम्हें क्या लेना है, तुम्हें बैच लेना था। तो ये वाला जो कूपन कोड है वो आपका सिर्फ बुक्स के लिए है, बैच के लिए नहीं है। तो जब आप ये कूपन कोड लगाएंगे सामने से वो डिसएग्री करेगा इस बात के लिए कि नहीं ऐसा नहीं होता है, अगर आपको बैच लेना है use coupon code Y four five टू, बुक लेनी है तो एस लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो डिस्कोड को ऐसे याद रखना, ये जो कोड है ये डिसअग्री कर रहा है कि भाई मैं तो नहीं लगूंगा, इसलिए मुझे डिस्काउंट भी नहीं मिला है, इस टाइप से आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट नंबर देखो, डोसाइल क्या हो जाता है। डोसाइल का मतलब, डोसाइल का मतलब होता है वो एक पर्सन जो कि बहुत जेंटल होता है। कैसा होता है? Gentle. Some small black creatures, how docile they are. जैसे हम बोले ना, एक ऐसा पर्सन जो कि बहुत जेंटल होता है, सबमिसिव होता है, हम्बल होता है, है ना, बहुत ऐसा पर्सन जो कि जैसे बोलते हैं ना डाउन टू अर्थ पर्सन है, है ना, हमेशा अपनी मिट्टी से जुड़ा हुआ है। सभी को होती है, जब तक बुक नहीं होती तब तक प्रॉब्लम जाती नहीं है, बुक होने पे ही प्रॉब्लम सारी खत्म होती है, है ना। तो अब आपको बोल रहा है डोसाइल, इसका मतलब एक ऐसा पर्सन जो कि काइंड हार्टेड होता है, जेंटलमैन होता है। क्या होता है गाइस? जेंटलमैन जो कोई होता है जिसका दिल अच्छा होता है, काइंड हार्टेड, है ना, और जो हम्बल होता है, हम्बल मतलब जो पोलाइट होता है, जो सभी से प्यार से बात करता है। डोसाइल, डोसाइल का क्या कनेक्टिंग वर्ड बनाए, है ना। देखो अब ऐसे बना सकते हैं, डोमिसाइल। आप बोलते हैं ना मैडम मैं यूपी से हूँ तो मेरा डोमिसाइल वहाँ का है, मतलब जितने भी मेरे सर्टिफिकेट्स हैं वो सारे वहीं के हैं। तो यूपी वाले हम ऐसे बोल सकते हैं ना कि हमारा जो डोमिसाइल है वो कहाँ का है, यूपी का है। और यूपी वाले लोग ज़्यादातर जेंटल होते हैं, है ना, कैसे होते हैं, प्यारे होते हैं, है ना। जबकि हमें पता है कि हम कितने ज़्यादा कुराफाती होते हैं, है ना, कैसे होते हैं, हम ही बहुत कुराफाती होते हैं। तो डोसाइल को ऐसे याद रख सकते हो कि जो मेरा डोमिसाइल है वो यूपी का है, इसीलिए हम कैसे हैं। मैम बुक के लिए कोड काम करेगा? हाँ भाई, बुक, बुक के लिए तो ये वाला कोड है ना, देखो वाई चार सौ बावन एस बुक के लिए, तो मैं लिख भी देती हूँ लो अगर आपको चाहिए तो Y four five two S coupon code है, एस भी लगाना पड़ेगा, लिखा हुआ है कूपन कोड तो ऊपर, ठीक है। हम्म, करेगा करेगा, ठीक है ना। तो ये रहा आपका डोमिसाइल वाला। नेक्स्ट नंबर देखो, डायनामिक। देखो डायनामिक को ऐसे याद रखना, कोई भी चीज जो कि स्टेबल ना हो, आज इधर कल उधर, आज इधर कल उधर, तो हमें डायनामिक को ऐसे याद रखना है। कोई भी चीज जो ऐसी होती है जो कि शांत नहीं होती, कोई भी चीज जो ऐसी होती है कि चीज चेंज हो रही होती है, तो जो कोई, कोई भी चीज जो चेंज हो रही होगी, है ना, जो बदल सकता है, जो बदल रहा है, हम उसको डायनामिक बोलते हैं। और हम स्टैटिक, अगर इसकी उल्टे की बात करें तो हम इसके स्टैटिक की क्या बात बोलते हैं, स्टैटिक का मतलब होता है वो चीज नो जो नहीं बदलता हो, है ना। कौन सा भाई, जो नहीं बदलता हो वो आपका स्टैटिक हो जाता है, ठीक है ना। हाँ, जो नहीं बदलता हो वो आपका क्या हो जाता है, हम्म, समझ तो रही हूं मैं, सोच तो रही हूँ, क्या बताऊं तुम्हें, है ना। नेक्स्ट नंबर देखो, डीड। डीड होता है आपके एक्शन, जैसे बोलते हैं ना कि अच्छे काम करने चाहिए, गुड डीड, है ना, अच्छे काम जो आप एक्शन करते हो वो अच्छे होने चाहिए। एक होता है डेड, मरा हुआ, एक डीड होता है डीड। पेपर इजी आएगा, ये बात का ध्यान रखना।
हाँ तो मनीष बाद में आ जाएगा बच्चे, किसी का आ गया होगा, किसी का नहीं आया होगा, किसी का आएगा, है ना। तो पेपर से दो दिन पहले ही आएगा, इतना जल्दी नहीं आएगा, ठीक है ना, क्लियर है। तो यहाँ पर डीड होता है आपके एक्शन, जो आप काम कर रहे होते हैं, जो भी आप काम करते हैं, जैसे बोलते हैं ना अच्छे काम हमेशा अच्छाई ही लेकर आते हैं, तो डीड का क्या मतलब हो गया, जब आप क्या कर रहे होते हैं, अच्छे काम, वर्क, अचीवमेंट जो होता है आपका, जो अच्छा काम हो रहा होता है उसकी बात हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट नंबर देखिएगा, ये सारी चीज आएंगी। डिले का मतलब सबको पता है, जब हम क्या हो जाता है, देरी, है ना। पुट ऑफ, देखो ये जितने भी इसके सिनोनिम्स लिखे हुए हैं वो ही कई बार पूछे गए हैं। पुट ऑफ, लिंगर और पोस्टपोन, है ना। जैसे हम बोले कि ये काम हम बाद में करेंगे, आज आज हमें नहीं करना है, ये काम हम बाद में करेंगे। लिंगर के साथ हमेशा लिंगर ऑन आता है, लिंगर ऑन। लिंगर ऑन का क्या मतलब होता है, जब हम किसी चीज को टाल दें कि आज आज नहीं, हम लोग कब करेंगे, इसको बाद में करेंगे। क्या करेंगे, आज हमें ये नहीं करना है, हम इसको बाद में करेंगे, तो आपका लिंगर ऑन आ जाता है। समझ में आ रहा है ना। ये पुट ऑफ का मतलब भी क्या होता है, जब चीजों को हम डिले कर देते हैं। जैसे हम बोलते हैं ना कि मैंने अपना वेट पुट ऑफ किया है, पुट ऑफ का मतलब है मैंने अपना वेट कम कर लिया है। लेकिन एक पुट ऑफ होता है जब हम बात कर रहे होते हैं किसी भी चीज को हमने डिले कर दिया, वो भी आपका पुट ऑफ होता है। पुट ऑफ का मतलब भी होता है कि जब हम बोलते हैं कि जैसे अपनी सॉक्स निकाल दो, कोई चीज को निकाल देना भी पुट ऑफ होता है। फिर से समझो, पुट ऑफ जो होता है वो होता है कि जब हम वेट की बात कर रहे होते हैं कि मैंने अपना वेट क्या किया है, कम किया है, है ना, क्या किया है, मैंने कम किया है। उसके बाद मैं बोलूं कि अपनी अपनी सॉक्स निकाल दो, बहुत गंदी स्मेल आ रही है, उसको भी हम पुट ऑफ में लेकर जाते हैं। और पुट ऑफ का मतलब आपका डिले भी होता है, ठीक है ना। पुट ऑफ का मतलब आपका डिले भी हो जाता है। और लिंगर के साथ हमेशा प्रेपोजिशन ऑन लगती है, याद रखना ये चीज सारी, ठीक है ना। नेक्स्ट नंबर देखो, डेवलप। कोई चीज जब बढ़ती है, है ना, जब कोई चीज बढ़ती है, मतलब जब कोई चीज आपकी ग्रोथ में होती है, बढ़ती, जब कोई चीज आपकी बढ़ती है, है ना, जब कोई चीज आपकी ग्रोइंग फेज में होती है तो हम उसको बोलते हैं वो डेवलप हो रही है। क्या हो रही है गाइस, जब कोई चीज आपकी ग्रोइंग फेज में होती है तो हम बोलते हैं वो डेवलप हो रही है। लिंगर न्यू वर्ड है, हाँ जी, नया वर्ड तो नहीं कह सकते, कई बार आता है, हमें तो याद ही है, बट यस आपके लिए नया हो सकता है, बट याद रखना पेपर में पूछा जाएगा। ये सारे वर्ड्स आपके पेपर में पूछे गए हैं, ठीक है ना। तो डेवलप हो गया आपका जब हम ग्रो कर रहे होते हैं। नेक्स्ट नंबर देखो, डिस्कवर आपको पता ही है, है ना, किसी कोई चीज जब हमें मिल जाती है, डिस्कवर कर लिया हमने, क्या कर दिया, जब हमने डिस्कवर कर लिया, डिस्कवर, डिस्कवर कर लेना, है ना, कोई चीज हमें मिल जाना, फाइंड कर लेना, कोई चीज का मिलना। अच्छा अगर मैं बताऊं, आज अगर बुक खरीदोगे तो ऑफ मिलेगा, क्लास के एंड में बताती हूँ तुम्हें, है ना। बुक्स पर सेल है, बुक्स पे सेल है तो आज बुक खरीद लो, इवन ज्यादा बेटर लगेगा तुम्हें। वाई चार सौ बावन एस है ना, वाई चार सौ बावन एस लगा के अगर कोई बुक खरीदनी है तो आप खरीद सकते हैं, क्योंकि आपके पेपर में यही काम आने वाला है। जितनी प्रैक्टिस आप आज कर लेंगे, अभी कर लेंगे और पेपर से दस दिन पहले कर लेंगे, तो शायद आप वो अपना आगे का जितना भी आप अपने आगे का आ, टाइम बचा रहे हो, क्योंकि दोबारा तैयारी करोगे, दोबारा फिर पढ़ोगे, दोबारा फिर प्रैक्टिस करोगे, सब कुछ दोबारा दोबारा करेंगे, है ना, सब कुछ दोबारा दोबारा करोगे ना, तो जो तुम दोबारा दोबारा करोगे वो कहीं ना कहीं पेन देगा। इसलिए अभी की मेहनत, जो थोड़े टाइम की मेहनत है, वो आपको आगे लेकर जा सकती है, याद रखना, वो आपको आगे लेकर जा सकती है, इस बात को हमेशा याद रखना। इसलिए अब इस टाइम पे बहुत तगड़ी मेहनत होनी चाहिए। डी स्ट्रेस का क्या मतलब हो जाता है? ट्रबल, मिसफॉर्चून या फिर ग्रीफ। इसका क्या मतलब होता है? जब हम किसी मुसीबत में फंस जाते हैं, है ना, कैसा? जब हम किसी मुसीबत में फंस जाते हैं तो मेरी जो दी है मुझे क्या देती है, जो मेरी बहन है मुझे स्ट्रेस देती है। कैसे देती है? स्ट्रेस देती है। और स्ट्रेस का मतलब होता है जब मैं दुख दुखी हो जाता हूँ, फिर क्या हो जाता हूँ? मैं दुखी हो जाता हूँ और मैं परेशान हो जाता हूँ। मेरी जो डी है, दी है मुझे क्या देती है? स्ट्रेस देती है, मुझे फालतू में परेशान करती है। क्या करती है गाइज? हाँ नंदनी, करवाने यार, ये सारे आपके पेपर में पूछे गए तो हैं वर्ड्स, आप एक बार चेक करना। आप अपना जो भी आपके आ, क्या कहते हैं मॉक टेस्ट है ना, उनको चेक करना, ये सारा कुछ मिलेगा आपको। ये सारे प्रीवियस ईयर हैं आपके, जो आपके पेपर में पूछे गए हैं, ये सारे प्रीवियस ईयर हैं जो आपके पेपर में पूछे गए हैं, ठीक है। अगर आपने मॉक टेस्ट दिया होगा तो आपको पता होगा। डिस्ट्रीब्यूट तो पता ही है सभी को, डिस्ट्रीब्यूट कर देना, है ना, बांट देना किसी चीज में। डाइवर्सिटी, जैसे हम बोलते हैं कि भाई हमारी जो इंडिया है, हमारा जो भारत है, ये एक डाइवर्स कंट्री है, मतलब उसमें अलग अलग टाइप के लोग रहते हैं, है ना, अल, अलग अलग रेसेस के, अलग अलग जेंडर के और अलग अलग फेस, जैसे हम बोल सकते हैं कलर के अलग अलग, है ना। तो यहाँ पर हम बोल रहे हैं डिफरेंस, वैरायटी और डिसिमिलैरिटी, अलग अलग टाइप के। मैम प्रैक्टिस सेट टेस्ट करा दीजिए, ठीक है नंदनी करा देते हैं। तुमने कोई प्रैक्टिस सेट लिया हुआ है? आप लोगों ने कोई प्रैक्टिस सेट लिया हुआ है? मैम मॉक से सच में कॉन्फिडेंस आता है। हाँ निधि, ये तो है ही है यार, ये तो है ही है। अलग अलग होना, डाइवर्स का मतलब होता है आपका जब आपको दिखे कि अलग अलग तरीके के लोग, है ना, अलग अलग तरीके के लोग जो होते हैं, ये सब प्रीवियस ईयर है। आप एक बार चेक करोगे ना, ये आपको सारा कुछ मिलेगा। ये सारे वर्ड्स आपके प्रीवियस ईयर हैं, सारे के सारे। हाँ, जैसे हम बोलते हैं ना अलग अलग टाइप के लोग हैं, टाइप अलग अलग तरीका भी हो सकता है, टाइप हो सकता है, सॉर्ट हो सकता है, अलग अलग सॉर्ट, सॉर्ट भी आपका क्या होता है, वैरायटी हो सकता है। ये सारे वर्ड्स आपके यूज हो सकते हैं यहाँ पे।
अगर आपने मॉक टेस्ट लिया है, अरे कोई भी लो, डिपेंड करता है कि आप कितनी बार मॉक टेस्ट लगा रहे हो। एक बार नंबर जरूर अड्डा का आना चाहिए, क्योंकि हर बार जब आप मॉक टेस्ट लगाओगे तो आपको नए क्वेश्चंस मिलेंगे, है ना। कुछ होंगे रिपीटेड भी, लेकिन नए क्वेश्चन मिलेंगे। आपके लिए जरूरी है प्रैक्टिस सेट तो दबा के लगा देना आप। पेपर बहुत नजदीक है गाइस, याद रखना, दिक्कत होगी वरना, ठीक है। नेक्स्ट नंबर देखो, ड्रेड, ड्रेडफुल क्या होता है? फियरफुल, हॉरिबल, ऑफुल। ड्रेड का मतलब पता है ना, ड्रेड, ड्रेड का मतलब होता है डेड, डेड की तरह हो जाना। तो इसका मतलब है जब कोई चीज आपके लिए भयानक होती है। क्या होती है? जब आपके लिए कोई चीज भयानक होती है, जैसे हम बोलते हैं ना यार इतना भयानक था कि मैं तो आधा मर गया था, है ना, भयानक होना। ड्रेड का मतलब क्या होता है? डेड से, डेड, और फुल मतलब कोई ऐसी चीज जो कि कहीं ना कहीं मौत से भरी हो। कैसी भरी हो? मौत से। हाँ करा देंगे, करा देंगे, डोंट वरी, करा देंगे, करा देंगे, आपको सब करा देंगे। ये भी तो प्रीवियस ईयर है पूरा का पूरा। क्या कौन सा लूं, कौन सा लूं, क्या कौन सा लेना है? मॉक टेस्ट, हाँ डरा हुआ, ठीक है ना, डरा हुआ। नेक्स्ट देखो डल, डल का मतलब पता है ना, बहुत बढ़िया। डल का मतलब होता है एक ऐसा पर्सन जो कि मोनो, मोनोटोनस होता है। मोनो का मतलब होता है सिर्फ दो रंग का, है ना, मतलब मोनो मतलब एक ही होता है लेकिन दो रंग, जैसे ब्लैक एंड व्हाइट, या ब्लैक आएगा या फिर व्हाइट आएगा, ठीक है। तो एक ऐसा पर्सन जिसके जीवन में कलर ही ना हो, है ना, विदाउट कलर अगर हम बात कर रहे हैं तो जिसके जीवन में कलर ही नहीं है वो आपका मोनोटोनस हो जाता है, स्टूपिड हो जाता है, बोरिंग हो जाता है। तो डल एक ऐसा पर्सन जो कि फेड होगा, पेल होगा, है ना, जब बोलते हैं ना फेड हो गया हो तुम, तुम पेल हो गए हो, तो ये सारी जो है वो आपके डल हो जाएंगे। हाँ टीडीएस भी बोल सकते हैं। हाँ शांति वो ठीक है, बट यस मैक्सिमम लगाइएगा। डिवाइन का क्या मतलब होता है? डिवाइन, गॉड लाइक, होली और सुपर ह्यूमन। पवित्र बोलते हैं ना, पवित्र पता है ना, डिवाइन का मतलब होता है पवित्र कोई चीज का, है ना। तो जैसे हम बोलते हैं ना कि वो, वो जो पर्सन है वो हमारे लिए डिवाइन है, वो होली है, सुपर ह्यूमन है, गॉड लाइक, भगवान के जैसा। कैसा? भगवान के जैसा है। जैसे कोई कोई क्या होता है, कोई कोई हीरोज को अपना मान लेते हैं, तो वो जो डीवा है वो मेरे लिए कैसी है? भगवान के जैसी है। कैसी है? भगवान के जैसी। लोग किसी किसी को फॉलो करते हैं ना, और फॉलो करते करते इतना गुम हो जाते हैं उसमें, इतना गुम हो जाते हैं कि उन्हीं को भगवान मानना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो पवित्र हो सकता है यहाँ पर पैराडाइज, आपको पता है हेवन हो, हो सकता है। पैराडाइज का मतलब हो जाता है हेवन, हेवन का मतलब क्या हो जाता है कि भाई मुझे ऐसा लगता है कि मैं कहाँ पहुंच गया हूँ, मैं स्वर्ग में पहुंच गया हूँ। तो तब जब हम बहुत पवित्र फील कर रहे होते हैं, पायस फील कर रहे होते हैं, होली फील कर रहे होते हैं, गॉड लाइक कर रहे होते हैं, यू, सुपर ह्यूमन कर रहे होते हैं, तो तब हम ये सोचते हैं कि वो पर्सन जो है हमारे लिए भगवान है।
कैसा है गाइस? वो हमारे लिए भगवान है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट नंबर पे चलते हैं जल्दी से आपके सामने। डिसाइड, डिसाइड का मतलब पता है कि मैम मैं डिसाइड नहीं कर पा रही हूँ कौन सा मॉक लूँ। जैसे कि तुम तो हो ना ऐसे कि मैम मैं डिसाइड नहीं कर पा रही हूँ मैं कौन सा मॉक लूँ, कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कौन से वाले पर स्टिक हो जाऊँ, है ना। तो यहाँ पर क्या हो सकता है, डिसाइड का मतलब होता है कि इस चीज पर स्टिक हो जाना, है ना। हमने डिसाइड कर लिया है कि मैम हम पेपर देंगे और मैम KVS में सिलेक्शन लेके रहेंगे, तो ये आपने डिसाइड कर लिया है। क्या कर लिया गाइज, ये आपने डिसाइड कर लिया है कि अब ये काम मैं करूंगी, है ना। हाँ बहुत बढ़िया। नेक्स्ट नंबर देखो, डेड का मतलब सबको पता है, ठीक है। नेक्स्ट नंबर देखो, डिलाइटफुल। डिलाइट का मतलब ही खुशी हो जाती है। डिलाइट का मतलब चॉकलेट डिलाइट आता है ना, है ना। आपने आइसक्रीम खाया होगा, चॉकलेट डिलाइट आता है ना। तो जो चॉकलेट डिलाइट होता है उसका मतलब ही क्या होता है, उसका मतलब ही होता है कि आपको खुशी मिलेगी खाने से। क्या मिलेगा आपको? खुशी मिलेगी, आप डिलाइटेड फील करोगे। मतलब डिलाइट का मतलब क्या होता है, आप बहुत खुशी फील करेंगे। कैसा फील करेंगे? खुशी खुशी फील करेंगे, खुशी खुशी, ठीक है। डिलाइट का मतलब क्या हो गया कि आज हमारे घर की जो लाइट है वो वापस आ गई, है ना। देर रात जब लाइट आपकी क्या आ जाए वापस, जैसे कभी कभी लाइट कट हो जाती है ना, देर रात लाइट वापस आई, डिलाइट, है ना, तो हम कैसे हो गए, हम बहुत खुश हो गए। डिलाइट को कैसे याद रखोगे इस देर रात जो हमारी लाइट है घर की वो वापस आई, तभी तो लोगों ने तालियां बजानी स्टार्ट कर दी। हाँ हाँ, जना जननतुल सिद्दीकी, जननतुल, what what you want to delete, Prabhat Thapa, euphoria, बिल्कुल सही है, ठीक है भाई। चीयरफुल, चेयर नहीं, चेयरफुल तो अलग हो जाता है, चेयरफुल हो गई आपकी, अब आपके पास जगह नहीं है। ये ये चेयरफुल अलग है, चीयरफुल अलग है। C H double E R cheer F U L full. Ma'am आपके पढ़ाई क्वेश्चन एग्जाम में आए हैं। प्रभात कौन से वाला पेपर देके आए तुम, ये बताओ पहले। डेस्पाइस कौन हो जाता है? आई स्पाइस, जैसे हम बोलते थे ना आई स्पाई। प्रभात आपने कौन सा पेपर दिया था बच्चा? डेस्पाइस जब हम किसी से हेट हो जाती है, हेट पता है ना, जब हमें किसी से घृणा हो जाए। प्रभात कौन सा पेपर दिया था भाई, बताओगे तो ही बताएंगे कुछ और। जब तक आप मुझे ये नहीं बताएंगे कि किस तरीके से आपके पास चीजें पहुंच रही हैं तब तक कैसे समझ में आएगा। Ma'am your vocabulary trick is super nice, easily याद हो रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया।
हाँ सारी जगह आएगा। मैम सीआरपीएफ का आज ही था। प्रभात बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। सीआर सीआरपीएफ में अगर मेरे पढ़ाई में क्वेश्चन आ रहे हैं, इससे तो बढ़िया कुछ हो ही नहीं सकता यार। ये तो ये तो बेस्ट हो गया, बेस्ट हो गया बच्चे, बेस्ट हो गया है ना, इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। Thank you so much Prabhat इतना अच्छा लिखने के लिए, क्योंकि ये मैं अपनी वॉल पे लगाऊंगी, है ना। मैं जो अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं मैं उसको अपने वॉल पे लगा लेती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया रागिनी, कोशिश तो पूरी है यार। देखो पेपर सेट मैं तो नहीं करती ना, लेकिन आपको वही वही चीज़ें पढ़ाई जाती हैं जो आपके पेपर में प्रीवियस ईयरली पूछी गई हैं। रागिनी बहुत अच्छे से पेपर करोगे आप, टेंशन मत लो, सब आएगा आपको, सब मिलेगा। और फिर फर्स्ट को तो आपको बताना ही है क्या हुआ क्या नहीं हुआ, है ना। डेस्पाइज का मतलब होता है जब आप किसी से हेट करते हैं, घृणा करते हैं, है ना। जब आप किसी से हेट करते हैं, हेट, है ना, किसी को देख के आपकी आईब्रोज जो है वो चढ़ जाती हैं, उसको बोलते हैं। प्रभात बिल्कुल सिलेक्शन होगा बच्चे, बिल्कुल सिलेक्शन होगा, टेंशन मत लीजिए। बस आपकी प्रैक्टिस यहाँ पर बहुत काम आएगी। अब अब आपकी प्रैक्टिस, जो बच्चे अभी पेपर दे रहे हैं, प्रभात ने पेपर दे लिया है, ठीक है, जिसने दे लिया है उसने प्रैक्टिस करी होगी। तो जितने बच्चे यहाँ पर हैं और जितने बच्चे मुझे देखते हैं और कहीं ना कहीं उनको लगता है कि मैम से पढ़ लिया, थोड़ा थोड़ा आ रही हैं चीज़ें, समझ में आ रही हैं, तो प्लीज़ प्रैक्टिस को बहुत अच्छे से करो। अभी भी सात से आठ दिन बचे हुए हैं। हाँ विजेता कर सकते हो, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर बात करूं कि अगर आपको ऐसा लगता है सात से आठ दिन अभी भी बचे हुए हैं आपके पेपर के लिए, है ना, तो भी आप अभी भी कम से कम पच्चीस से तीस मॉक टेस्ट लगा सकते हो। पच्चीस से तीस मॉक टेस्ट अभी भी आप लगा सकते हो, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट नंबर आप लोग के सामने। डिस्ट्रॉय का मतलब आपको होता है डिटर्मिनेशन, है ना। डिटर्म डिटर्मिनेशन क्या हो जाता है जब हम बोलें कि नहीं अब हम डिटरमाइंड है, हमें ये काम करना है, हमने अपना दिमाग सेट कर लिया है, फर्म डिसीजन, हमने डिसाइड कर लिया है। क्या कर लिया है? हमने डिसाइड कर लिया है कि अब हम यही करेंगे, तो डिटर्मिनेशन होता है, दृढ़ इच्छा, है ना। नेक्स्ट नंबर देखो, डिजेक्शन, इसका क्या मतलब होता है? दुख, डिजेक्ट होना। विजय कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। डिजेक्शन का क्या मतलब होता है? जब से मेरा रिजेक्शन हुआ है, है ना, मैं तब से बहुत दुखी हूँ, है ना। जब से मेरा रिजेक्शन हुआ है तब से मैं बहुत दुखी हूँ, तो ये आपका डिजेक्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डिजेक्शन। जिसको भी vocabulary का एक बार आपको हुआ है ना प्रॉब्लम, तो आप एक बार जाके सिक्स जी स्पीड देख सकते हो। मैम मेरे सिक्सटी अबव है नंबर, ओके सिक्सटी अबव आ रहे हैं आपके मॉक में, ठीक है ठीक है। मैम मॉक में पिचासी से नब्बे आ रहे हैं ओनली।
इंग्लिश बिल्कुल डाउन है, क्या करें यार, ये तो पहले करना चाहिए था ना यार, अब तो दिक्कत होएगी ना, अब तो पेपर सर पे आ गया, अब तो और दिक्कत लगी। डेपिक्ट का मतलब होता है जब हम किसी चीज को शो कर रहे होते हैं, मैं बोलती हूँ ना डेपिक्ट कर दिया किसी चीज में, हमने, मैंने ये इस दीवार पे मैंने ये सब लिख दिया है, है ना, मैंने ये इस दीवार पर लिख दिया है। एंड डेंजर का मतलब हो जाता है कि जब भी कोई चीज आपकी खतरे में होती है उसको बोला जाता है। वर्षा vocabulary बहुत आएगी अच्छे से, स्पेलिंग गलत लिखी है, vocabulary बहुत अच्छी आएगी, ठीक है। डेपिक्ट का मतलब होता है जब हम किसी चीज को दिखा रहे होते हैं, दिखाना। तेरी पिक है ना, तेरी पिक दिखा रही हूँ, तेरी पिक क्या कर रही हूँ, तेरी पिक में दिखा रही हूँ, किसको, इसको, ठीक है। नेक्स्ट नंबर देखते हैं। डेस्टिनेशन, आपको पता है कि मैम हमारी डेस्टिनेशन क्या है? हमारी डेस्टिनेशन है आपका KVS में सिलेक्शन, मतलब जो हमारा टारगेट है, है ना मैम, जो हमारा टारगेट है, जो हमने गोल बनाया हुआ है, वो क्या है हमारा, वो है आपका KVS में सिलेक्शन। मैम यही है। अगर अभी भी बुक और मॉक टेस्ट लेना है तो आप आज भी ले सकते हो, और अगले अभी काफी दिन है, दिन में चार चार पाँच पाँच मॉक टेस्ट लगा दो फिलहाल में भी, है ना, फिलहाल में भी दिन में चार चार पाँच पाँच मॉक टेस्ट लगा दीजिए, आपको खुद समझ में आने लग जाएगा क्या करना है, कैसे करना है, ठीक है। Next and the last number, devotee. Devotee कौन होते हैं? वो पर्सन जो अपना सब कुछ भगवान को दे देते हैं। मैम नरेशन भी करवा दो कभी। अच्छा विजय करवा देंगे। हाँ निधि पक्का होगा बच्चे, बस पेपर में डरना मत तुम लोग, है ना। डिवोटी कौन होते हैं आपको पता है ना, जो हमेशा ही भगवान के लिए अपने हर काम को छोड़ के बस भगवान नाम की बात करते रहते हैं। फिफ्टी प्लस लगा के चलो, मतलब fifty percent plus, fifty percent plus लगा के चलो, शांति इतने पे तो जाएगी। नहीं, मॉक टेस्ट के लिए कोर्स लेना नहीं पड़ेगा, मॉक टेस्ट सिंपली मिलता है आपको, तो यहाँ पर आपका वर्शिप हो जाएगा, ठीक है। ये रहा था आपका सेशन, आपको ऐसे ही वर्ड्स को याद रखना है, इससे कॉन्फिडेंस तो आया होगा थोड़ा बहुत। मॉक टेस्ट आप सिंपल भी ले सकते हैं गाइज, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ अड्डा 24/7 पे जाना है। कहाँ जाना है? अड्डा 24/7 पे जाइए। जैसे ही जाएंगे फर्स्ट लाइन पे करना है क्लिक, तुरंत पहुंचना है ऑल कोर्सेज पे। अगर आप यहाँ पहुंच रहे हैं तो आपको SSC पे और SSC के बाद जाना है KVS नॉन टीचिंग। जैसे ही आप यहाँ पर पहुंचेंगे, बैच तो है ही, अब बैच का कोई मतलब नहीं है। ये रही टेस्ट सीरीज सारी की सारी, इस यहाँ से कोई भी ले लो। आपको कूपन कोड लगाना है Y four five two S, कोई भी लोगे दो सौ, दो सौ, तीन, तीन सौ रुपए की है ये, बट आपको क्या करना है, आपको कूपन कोड वाई चार सौ बावन एस जब लगाओगे ना तो ये आपको और भी सस्ती पड़ जाएंगी। सारी की सारी खरीद के लगाना स्टार्ट कर दो। पच्चीस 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 टेस्ट है, ठीक है ना, ठीक है, पच्चीस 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 टेस्ट है, सारे के सारे लगा दो। सौ ही तो मो है मॉक टेस्ट, लगा दो, प्यार से लगा दो, ठीक है, ठीक है, क्लियर हो गया, क्लियर है गाइस। आपकी मैराथन लेकर आ जाते हैं एक, एक दिन किसी दिन तुम लोग के सारे क्वेश्चंस और काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस जो कि आपको लगे कि यस ये हमारे पेपर में पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। Till then guys take care, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू सो मच। पढ़ते रहिए, ये कोड सारी जगह काम चलेगा, भले ही आप कोई भी बुक खरीदो, कोई भी मॉक टेस्ट खरीदो। अगर आपको बैच खरीदना है तो वाई चार सौ बावन लगाइए, वाई फोर फाइव टू लगाइए, एस नहीं लगाना, और ये कोड सब जगह काम करता है, ठीक है। Thank you so much guys, take care and bye bye. अपना ध्यान रखें, पढ़ते रहें, और सबसे इंपॉर्टेंट है अब इस टाइम पर कुछ भी उल्टा पुल्टा ना कुछ खाए, क्योंकि पेपर खराब हो जाएगा, ठीक है। Thank you so much guys, take care and bye bye.